हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे केसरी matar paneer pulao. एकदम खिला खिला और एक एक दाने में स्वाद हो। ये बहुत ही टेस्टी और फटाफट से बन जाने वाली recipe है। आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। स्वागत है आपका Kamals MasterKitchen में। तो चलिए शुरू करते हैं। pulao बनाने के लिए मैंने डेढ़ कप वजन से 300 ग्राम बासमती chawal लिए हैं। इन्हें हम दो से तीन बार पानी से धो लेंगे और chawal को आधे घंटे के लिए भिगो दें। ज़्यादा देर ना भिगोएं। भिगोने से इसमें एक लेंथ अच्छी आती है। तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। अब इसके साथ हमने फ्रेश मटर ली हैं, एक कप काजू हाफ वाले ली हैं, तीन बड़े चम्मच। अगर काजू नहीं है आप इसे स्किप कर सकते हैं। paneer 250 ग्राम छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। अब नॉन स्टिक पैन लिया है और उसमें दो चम्मच देसी ghee डालें। आप ऑयल भी डाल सकते हैं। ghee मेल्ट होने पर फ्लेम लो कर दें। इसमें डालेंगे ये काजू और फ्राई करेंगे। लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि कलर और क्रंच आए और लगातार पलटा चलाइए। काजू फ्राई हो गए हैं। अब आप इन्हें प्लेट में अलग से निकाल लें। अब सेम कढ़ाई में paneer भी फ्राई कर लेते हैं। फ्लेम लो रखें। paneer के पीसेस कढ़ाई में रखें एक एक करके। अब फ्लेम को हाई कर दें, ज़्यादा ना हिलाएं। इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। दोनों साइड से अलट पलट करते हुए इसे फ्राई कर लें। दो से तीन मिनट लगते हैं। लो फ्लेम पर फ्राई नहीं करना, paneer सख्त हो जाएगी। अब हम इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। अब एक बाउल में गुनगुना पानी लेना है और आधा छोटा चम्मच नमक मिला दें और paneer जो शैलो फ्राई कर रखा था इसमें डाल दें। ऐसा करने से paneer सॉफ्ट बना रहेगा और हार्ड नहीं होता। अब एक पैन लेंगे और पानी गर्म करेंगे। ये गर्म पानी को हम pulao बनाने में यूज़ करेंगे। इसमें मैंने तीन बाउल पानी डाला है। फ्लेम को अब ऑन कर दें। साथ में डालेंगे खड़े मसाले, दो तेज पत्ता, एक मोटी इलायची, तीन छोटी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, तीन लौंग, पाँच से छह दाने काली मिर्च, साथ में हरे धनिया की डंठल डालें। इसे तीन से चार मिनट के लिए बॉईल करना है, जिस कारण मसालों का फ्लेवर पानी में आ जाएगा। और pulao बनाने के टाइम जब हम ये पानी यूज़ करेंगे तो pulao में बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। ये देखिए, बॉईल होने के बाद कलर चेंज हो गया है पानी का। इसे आप छान लीजिए। इस पानी को pulao बनाने में यूज़ करेंगे। कढ़ाई ली है और बचा हुआ ghee डाल दें, जिसमें हमने काजू और paneer फ्राई किए थे। साथ में एक बड़ा चम्मच देसी ghee और डालें। ghee गर्म होने पर फ्लेम मीडियम, इसमें डालें दो तेजपत्ता, तीन लौंग, एक टुकड़ा दालचीनी का। फ्लेम लो करें। खड़े मसाले कम डालें क्योंकि जब खाएँगे तो खड़े मसाले मुंह में ना आए। एक छोटा चम्मच जीरा, एक इंच जूलियन अदरक, तीन हरी मिर्च कट लगाकर अब डालें फ्रेश मटर के दाने। फ्लेम लो, इसे हल्का सा भून लें एक से डेढ़ मिनट के लिए।
अब इसमें डालेंगे भीगे हुए chawal. chawal का पानी अच्छी तरह से निकाल दें। अब चावलों को भी ghee के साथ भूनना है। एक से डेढ़ मिनट तक ध्यान से पलटा चलाएं, ज़्यादा ना चलाएं, chawal टूट जाएंगे। chawal भुन गए हैं। फ्लेवर एनहांस करने के लिए डालें गरम मसाला वन फोर्थ छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर वन फोर्थ छोटा चम्मच। इसे भूनना है, पलटा ज़्यादा ना चलाएं। अब चावलों में चमक आने लगी है, chawal भुन गए हैं। अब मैं आपको कितना पानी डालना है बता रही हूँ। इसी बाउल से मैंने chawal लिए थे। अब इसमें हम डालेंगे दो बाउल पानी, जिसे हमने पहले से छान के रखा है। जब हम चावलों को भून कर पकाते हैं तब हमें डबल पानी डालना है, यानी कि एक कटोरा chawal और दो कटोरा पानी एकदम खिले खिले और परफेक्ट बनेंगे। अब इसमें डालेंगे केसर वाला दूध तीन से चार बड़े चम्मच, छः से सात केसर के धागों को मैंने गर्म दूध में दस मिनट पहले भिगो रखा था। इसे मिक्स करें। अगर केसर ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। उबाल आ रहा है, चावलों में नमक डालेंगे तीन चौथाई छोटा चम्मच या स्वाद अनुसार। मिक्स करें, आप चेक भी कर लें। नमक कम लगे तो थोड़ा और ऐड कर देना। कवर कर दें, फ्लेम मीडियम। पाँच से छः मिनट बाद कवर हटाते हैं। अब हल्का सा पलटा चला दें। फ्राई paneer का पानी निकाल दें। देखिए अभी इस pulao में पानी है। बस इस स्टेज पर शैलो फ्राई paneer को डाल दें। इससे paneer सॉफ्ट बना रहेगा। साथ में फ्राई किए हुए काजू डालें, थोड़ा सा बचा लें, गार्निश करेंगे। मिक्स करें चावलों के साथ। अब इन चावलों को दम लगाएंगे। ऊपर से कढ़ाई को फॉइल पेपर से बढ़िया से कवर कर दें और इसके ऊपर कढ़ाई का ढक्कन रख दें। अच्छे से बंद कर दें ताकि स्टीम बाहर ना आए। अब तवा लेना है, उसे पहले से अच्छे से गर्म कर लें। फिर उसके ऊपर ये pulao की कढ़ाई रख देनी है और इसे पकने देना है दम पर छः से सात मिनट के लिए। फ्लेम एकदम लो। pulao एकदम परफेक्ट बनेगा, खिला खिला दाने दाने में स्वाद। छह मिनट बाद फ्लेम ऑफ कर दें, पर अभी ढक्कन नहीं खोलना है। चार से पाँच मिनट तक इसका कवर नहीं हटाना। कढ़ाई का दम हटाते हैं चार मिनट बाद। अब फॉइल पेपर हटाएंगे। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है और एकदम ज़बरदस्त बने हैं। आपके भी chawal ऐसे खिले खिले और सॉफ्ट बनेंगे। और पलटे की सहायता से चावलों को साइड साइड से निकालें। इसे गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप ये matar paneer pulao बनाकर देखना फ्रेंड्स, बहुत ही अमेजिंग बनते हैं। मैंने इसे मिक्स्ड raita के साथ सर्व किया है, जैसे कि रेस्टोरेंट में सर्व किया जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना और अपनों का ध्यान रखें।